Difference between Expo and Exhibition in Hindi Expo और Exhibition दोनों ही आयोजन होते हैं, जहां विभिन प्रकार के उत्पादों, सेवाओं और विचारों को प्रदर्शित किया जाता है, लेकिन इनके बीच कुछ प्रमुख अंतर होते हैं. Expo का मतलब World Exposition से है, जो एक अंतरराश्रिय स्तर का आयोजन होता है. इसमें विभिन देशों के प्रतिनिधी भाग लेते हैं, और अपने अपने देश की संस्कृती, प्रोध्योगी की, नवाचार और आर्थिक प्रगती को प्रदर्शित करते हैं. Expo अक्सर बहुत बड़े पैमाने पर आयोजित होते हैं और इनमें व्यापक अंतरराश्रिय भागीदारी होती है. इसका मुख्य उद्देश जग्यान और तक्नीकी का आदान प्रदान करना और अंतरराश्रिय सहयोग को बढ़ावा देना होता है. Exhibition एक छोटा और अधिक विशिष्ट आयोजन होता है, जिसमें किसी विशेश उद्योग, कला, विज्ञान या व्यवसाय से संबंधित उत्पादों और सेवाओं को प्रदर्शित किया जाता है. यह राश्रिय या स्थानी अस्तर पर आयोजित की जा सकती है और इसका मुख्य उद्देश उत्पादों की बिक्री, मार्केटिंग या किसी विशेश विशेपर जागरूपता बढ़ाना होता है. संक्षेप में, एक्सपो एक अंतरराश्रिय और व्यापक आयोजन होता है, जबकि एक्सिबिशन अधिक विशिष्ट और छोटे पैमाने पर होती है. खृप्या वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें.